देश भर में लाखों की लोगों की आस्था का केंद्र मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित bageshwar dham के आचार्य धीरेन्द्र कुमार शास्त्री को लेकर विवाद बहुत दिन चला। बागेश्वर महाराज द्वारा दिव्य दरबार में आने वालों की मन की बात जानने वाले चमत्कारों को महाराष्ट्र के shyam manav ने चुनौती दे डाली है। shyam manav का आरोप है कि भगवान के नाम पर धीरेन्द्र कुमार फैला रहे अंधविश्वास। shyam manav bageshwar dham वाले बाबा को खुली चुनौती दे रहे हैं कि नागपुर में आकर उनके लोगों के सामने चमत्कार दिखाएं, वरना अंधविश्वास फैलाना बंद करें। shyam manav तो खुद दावा करते हैं कि वे आज तक इस तरह के हजारों बाबाओं को एक्सपोज कर चुके हैं। bageshwar dham के आचार्य धीरेन्द्र शास्त्री को भी वैज्ञानिक प्रक्रिया से जांच की चुनौती स्वीकार करनी चाहिए। shyam manav ने bageshwar सरकार को क्या चुनौती दी? shyam manav और bageshwar dham के बाबा धीरेन्द्र कुमार शास्त्री के विवाद की शुरुआत तब हुई जब 5 से 13 जनवरी 2023 को महाराष्ट्र के नागपुर में रामकथा का आयोजन हुआ। तब
तो मुझे सबसे पहले कहा गया कि उनका राम कथा का आयोजन है। मैंने कहा अच्छी बात है, उसका तो स्वागत होना चाहिए। लेकिन लोगों ने यह ध्यान में ला के दिया कि उनके दिव्य दरबार के काफी वीडियोज उपलब्ध है और यहाँ पर भी नागपुर में सात और आठ तारीख को दिव्य दरबार लगने वाला है। इसलिए मैंने उसकी तरफ ध्यान दिया। मेरी बड़ी टीम है, उन टीम को मैंने भिड़ा दिया, चालीस पन्नास वीडियोज उन्होंने खंगाले और उनके ध्यान में आया कि इसमें काफी कानूनन उल्लंघन होता है।
shyam manav ने धीरेन्द्र शास्त्री के दिव्य दरबार के खिलाफ नागपुर में अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति ने बागेश्वर महाराज के खिलाफ पोल खोल सभा का आयोजन किया था। सभा में महाराष्ट्र राज्य अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के प्रमुख shyam manav का भाषण समाप्त होने के बाद bageshwar dham महाराज के कुछ समर्थकों ने नारेबाजी कर दी थी। shyam manav ने आचार्य धीरेन्द्र कुमार शास्त्री को चुनौती दी कि वे आकर अपना चमत्कार दिखा दें, लेकिन bageshwar dham के पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने ऐसा नहीं किया और धीरेन्द्र कुमार नागपुर से भाग गए। लेकिन ये कथा 13 तारीख तक थी, तो इस पर बाबा क्या कहते हैं?
हमारी कथा सात दिन की थी, हमारे पास प्रमाण है, प्रूफ है। तीन तारीख को हम पहले ही ये कह चुके कि हम सात दिन की कथा है, सब कथाएं हमने दो दो दिन की काट दी, ठीक है। तो हम आपको कहेंगे shyam manav जी, आपको अनुभव करना है तो दरबार में रायपुर में आइए, आगे bageshwar dham पर लगेगा, वहां आइए।
महाराष्ट्र राज्य अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के प्रमुख shyam manav की चुनौती का जवाब देते हुए बाबा धीरेन्द्र कुमार शास्त्री ने जवाब दिया कि 21 जनवरी 2023 से छत्तीसगढ़ के रायपुर में दिव्य दरबार लगेगा, shyam manav उसमें आ जाएं। वे उनको टिकट भी देंगे और उनका चैलेंज भी पूरा करेंगे। इसे shyam manav ने अस्वीकार कर दिया।
अब सवाल ऐसा है कि महाराज के दिव्य दरबार में ये क्यों नहीं हो सकता है? दिव्य दरबार में फ्रॉड एंड प्रूफ कंडीशंस के तहत।
उन तक कोई भी जानकारी ना पहुंचे, इस ढंग से वातावरण हम निर्माण नहीं कर सकते हैं। इसलिए नागपुर में ही ये चुनौती बहुत अच्छे ढंग से पारित हो सकती है।
shyam manav ने कहा कि रायपुर में धीरेन्द्र शास्त्री के लोग होंगे, उनकी मौजूदगी में हकीकत सामने लाना संभव नहीं। चैलेंज सिर्फ महाराष्ट्र के नागपुर में उनके दस लोगों के समूह की मौजूदगी में होगा। दोस्तों, आपको क्या लगता है कौन सही है? comment में अपनी राय जरूर बताइएगा।